जस्पंजाबी देख दे हुए सारे दर्शकानु मेरे उलो प्यार बरी सस्री का तौर स्वागत प्रोग्रम अजदा मुदा देविच मैं तडी होस्त आशमिता सारे नो इस प्रोग्रम देविच स्वागत कर देआं ज़िए लगातार तौडड़नाल वखवख ब्रेकिंग नीज और खबरा दी अपडेटस इस प्रोग्रम देविच परवाइड कर देढ़ां मेंनों खुशी हो रही है कि अनू मौका मिलदा है तो अनू जो साड़ी कम्मुनिटी दे एहम मसले है उनना दे भी अपडेट्स प्रवाइड करना खास करके जिते सिख कम्मुनिटी दे पहचान दी गाल आन दी है इस मुलक दे विच अमेरिका दे विच किस तरह सिख कम्मुनिटी दे पहचान नों असी वदा रहे हैं उन्नों होर मजबूत कर रहे हैं ते जो साड़ी सिख वैलियूज है गी हैं मेक शोर कर रहे हैं कि ए वैल्यूज मजबूत रहें ताकि अगली पीडी अगली जनरेशन नो पता हुए कि सिख हो ना मतलब की हुंदा है कि जो तुसी आपनों एक सिख कहने देओ कि ओधनाल की कुछ असोसियेटेड हुंदा है ना के सिर्फ तौड़े अपने लें बट उना लें जो नौन सिख नहीं हैंगे जो नौन इंडियन हन उना नो भी दसन लें के हां जी ए हैगा एक सिख ते एक सिंग नी सो एदेनाल ही मैं अज दे प्रोग्रम दे शुरवात करना चाननी हैं बट उन दे गाल हुएगी तो यही पहत्यड की सब्सक्राव दिए एक सारे शुर। नहीं सिर्फ नहीं सथी एक साथ लूड जाना काल जया एगी टे सिंग एक सारे श। थे दे रहें जा करेंग गल कारें, वहीए क्भाम दे नहीं परम्र्म देग शी आख देगल का रही हो जिस नो कॉन नहीं जान दा एंड सडनाल मैं स्वागत करना चाहांगे जसबीर को जी नू भी जो के अमेरिकन सिख काउंसल दे नवे प्रेजिडेंट हान फर्स अव जस बीजी प्रोर्म देविश स्वागत और गॉर्टलेशन्स सट विकाल वैगरी का खाल सा वैगरी की फटे जी ते सारे सुख त्यानों में गुर फटे जी वैगरु जी का खाल सा वैगरीक जी की फटे जी तो यह बहुत वड़ी न्यूज है इस न्यूज नो शेयर करने लिए तुसी दोनों अज़े साड़े इस प्रोग्राम दे विच जुड़े हो I'm so happy to have you Dr. Manbir जी तुर्टनाल हमेशा अंगाल करके दिल खुश अजन्दा है खास करके जिथे अमेरिका दे विच के सरा दे वख़ख initiatives तुसी चकरे हो ताके सिखी ते सिख पे चान नू वदाया जाए नू अगे ऐसी लाके आए You know, proudly दस ये लोग करनू के हां जी ऐसी सिख हां And सिख होंदा मतलब की होंदा है So, सब तो पहले, Dr. Munbir जी, जिना नू नहीं पता, right? I don't think there's a lot of people that don't know But जिना नहीं नहीं पता, American Sikh Council बारे थोड़ा जासा नू दसो, इरी शुरुवात केस मिशन नाल हुई ते जदो तो ये शुरू हुई है संस्ता, किस तना दे कमा दे विचे involved रही है American Sikh Council एक बड़ी पुरानी संस्ता है जी World Sikh Council दी America branch दे ना तो बाद भी चेंड करके जोके सारी main focus अमेरिका दे असी इस करके American Sikh Council दे ना तो इननो रिकरगनाईस कीता है तो दे जितने भी basic संस्कार है कि अकाल तकत साहिब दी रहत मर्याता है तो उस रोशनी वीच आसी इस जड़ी basic principle दे उस सारे तियार कीते है मैंनो इतना कह सकता है कि American Sikh Council दे जड़ी है पर साधी संस्कार जड़ी है एक गुड़वारियां दी representative organization है जड़े विच के सितर तो ज़्यादा गुड़वारे और बारा पंदरा प्राइवेट जड़ीयां Sikh organization है गी ओ भी एरे विच एरे मेंबर बनी होई है तो असी दोना सारे नाल मिलके पंथरी अगवाई वास्ते और चड़ी कला वास्ते पर इतना पुड़वारे कर दे रहने हैं साधी American Sikh Council दे बड़ा डेमोक्रेटिक से दानते अकाल तक साब दी मर्यादा रहना सी समर्पित है और सारे नाल मिल जुलके काम कर दे हैं जोड़े भी मसले आंदे पंथरे उननो साल कर दी कोशिश कर दे हैं और रिकमंट सारे नो कर दे हैं सारे नाल मिलाओ पेदा करके और किसे नो कंपीज कर दी जगा कॉम्पिलिमेंट करके उस तो गे बड़ां दी कोशिश कर दे हैं Wonderful, wonderful. And Dr. Saab, मैं चावांगे कि तुसी सानू, American Sikh Council, दे नवे प्रेज़ेंट देनाल, प्ली इंटूस कर दे हैं पहली बार एक फिमेल प्रेज़ेंट, फिमेल लीडर्शिप अगे आई हैं It's so great to see that, I think, सार्दी कमुनिटी देविच एहो जे एक्जांपल सानू होर सेट करने चाहिए, अपनी बच्चियां ले, अपनी बीबियां ले, जनानियां ले कि तुसी भी इंवाल्व हो सकते हो, कमुनिटी दे मसले आदे विच तुसी भी लीडर्शिप रोल विच आ सकते हो Dr. Saab, please introduce us to the new president. जावे क्योंकि अर्री एक्सपीरिंस है, ते पंसेदा दर्दा है, पंजाब तो बिलाउंग कर दे है, पंजाब दी जड़ी तरकन है, उस नाल वाकिफ हैगे, ते चंगी तरह ओधी फिलिंग अपने नाल रख दे है, और जड़ा भी पंजाब इच होंदा है, जड़ी भी ह कर दे है, तो बच्यां वास्ते भी बड़ा अच्छा एक रोल माडल है गे, क्योंकि बच्चे उन्हें पढ़ान दे भी है, तो सामनों बड़ी खुशी होई है, कि साड़े को बीबी जजबीर को जी जड़े पैंजी है, कि वो आर्रेडी साड़े वाइस प्रेसिडेंस थी, तो असी सरो सम्मती नाल सारा ने मिलके इना नों ए बेंती किती और इना ने परवान किती, ए साड़े अमेरिकन सिक कॉंसिल दे फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट आगे, तो असी एनादा स्वागत कर दे है, तो मैं चांदना कि साड़े अगर कमला हैरी इस वाइस प्रेसिडेंट ने परवान किता है तो असी फैसला किता है तो इना दा बहुत स्वागत है, मैं लगदा है कि वुमेन इंपावरने में बहुत ज़रूरी है, जिक वुमेन जड़ी है, वो पूरे कार्णों सवार सकती है, और बच्चेयां मांसे रोल मार्टल बन सकती है, शा साथे पंथदा पला ही पला है बिल्कुल तो मैं फिर तो इना दा स्वागत कर रहा है ते इना दी अगवाई नो नमस्कार कर देया हुए आपा इना दे विचार भी जरूर जानांगे जी प्लीज प्लीज जजबीर कौर जी तो डेवलनों मैं एही पुछना चामांगी इस रोल इस पोजिशन दी की एमियत तुसी राख देओ और और जो की तुसी विजिन लेके आ रहे हो इस पोजिशन लेके आ रहे हो इस संस्थाले आनूले समय देविच हाँ जी आप जी ने बात कुछ क्या दिता है मैंनो लगदा ने कि मैंने तारीफ जड़ी है ओदे काबिला पर जदा मैंनो हुकम होया क्योंकि ए जड़ा काम है गया या रोल है इस सारे यां दी सहमती देनाल है ते सारे कोई एदा खास पोजिशन दी या कोई यह निके एक जड़ा कोई फैसला करदा है एदा काउंसल ने कदे भी काम ने किता क्योंकि ऐसी सारे जड़ी सहड़ी एग्जेक्टिव कमीटी हुन दी है ओदे पंच मेंबर हुन देने ते ओदे विच क्योंकि आफिसर्जनो रखना ही पहन दा है एक प्रदान, एक वाइस प्रदान, सेक्रेटरी, एक ट्रेजरर, एक मेंबर हुन दा है बाकी सारे पंदरह होर बोर्ड मेंबर हुन देने दे आर फ्रम अल वर युएस ते क्योंकि मैं थे अमेरिकन स्कूल दे विच इंग्लिस टीचर बाइप्रफेशन, ते मैं थे थारा उननी साल तों कम कर दिया हुए उहायुच यंग्स्टाव सिटी स्कूल दे विच ते नाल मेरा पैशन जड़ा है गया, वो सारा पैशन हैगा, वो सारा पैशन हैगा, वो सारा पैशन है गुर्बाणी स्कॉलर, I always keep on learning and researching and finding the meaning of life साथी basically, जड़ी मेरी जिंदगी है, या किसे दीवी सिख दी जिंदगी है, उन्हों जिंदगी जिवनी कितना चाहिए जिवनी दा मतलब यह नहीं है कि साननों कोई उत्छे, बड़े माराज ने साननों मुश्किलां से पाना है, वो कि दे तुसी हमेशा ही चड़दी कलाव साथी जिंदगी बितानी है, सच नल जोड़के, तो बहुत वड़दा एक पिलर है सिख दी लाइफ दा, और मैंनों लगदा है कि जड़ियां लेडीज ने साधियां बीबियां ने क्योंकि उन्हां दी कुख दे विच कौम दे हीरे, बेशक होती आने ना पुत्तर ने उप खी दियां लोरियां दे नाल नहीं परी होई, फिर असी उमीद नहीं कर सकते के कोई बच्चा साधा बड़दा होके, ओ साइवां दी जड़ी बक्षी होई सानूं जीवन जाच है, जड़ी उमंग है, आनंद है, सच है, बहादरी है, प्यार है, मुहबत है, असी ओ दे नाल रोल मॉडल है, ओ है गुरु गुरु जी ने सानूं पदेश दे ने, जड़ी पुल गयां, फिर असी रोलांगे ही रोलांगे, और मेरी कौम जड़ी है, बेशक एदाज कर नहीं है, यहां सी गुलाम आ, यहां सी खिंडे पंडे आ, क्योंके सिक एक कौम है, एक नेशन है, क कोई छोटा जया कम्यूनिटी यहां समाज नहीं है, इस एक कौम है, और सानूं कौमियत दे जड़ी गुणने, ओ भी सानूं पता होने चाहिए ने, और खासकर मेरी यहां पेनानू, मामानू, दादियानू, क्योंके जे अपना रोल मॉडल दादी लबनी है, फिर मां आपके जिन्हां बच्छान लिए सी की, मेरा परा कोई यह आम बच्चा नहीं है, यह रब है, फिर सानूं जे जे यही आसी और बढ़ना है, पतनी सही बढ़ना है, फिर ऐसी माता खीवी जी बढ़ियें, औना तू सिख्छीए, क्योंके माता खीवी जी दा ना है गुरु पूरा साथ देन दे सान बच्चेयां दे मूँ तो आके खवा के प्या के फिर उस गुरू अंगर साइब जी दी गुर्मुखी दी पाथ शालाच गुर्मत दी पाथ शालाच उनों लेके जाने सान मैंनों लगदा है कि महाराज ने एक गुण टीचिंग दा बक्षिश किता ते नाल मैंनों गुर्बानी दा प्यार बक्षिश किता फिर मैंनों अपनी कौम दे बच्चेयां नो ज़रूर पढ़ोना चाहिए और मैं पढ़ोन दी आ रही हैं बहुत सालना तो बियांड माइ ओन प्रोफेशनल ड्यूटीज जब मेरी समर खाली हों दी है ते सारा ज़रा टाइम है गया ओ बच्चेयां दे गुर्मत कैमपां ते यह बेसिकली लगदा है पिछले साल नहीं कर सकी क्योंके कोविट सी ते बाकी अपनी आप एनानों वीरानों गुर्द्व ज़राल हमेशां गल बात करते रहा ना चाहिए यह साधे मकसद ने इन अनच्छल ज़रे सी आप इस तौनू सुन के मतलब लगदा है की जो पुजिशन ले तौनू चुने है तुसी ओदे ले पर्फिक्ट कैंड़ेट हो एदी दात अफकोर्स दॉक्टर मनबीर सिंग जी तौनू जान दी हीरे दी पैचान करनी बड़ पूरे अमेरिकन सिख काउंसल दी टीम नू जना दी अगवाई हेट ज़स्बीर कौर जी नू इस पॉजिशन दे ले चुनिया गया है तौनू जान दी तौनू जान दी तौनू जान दी तौनू जान दी विमिन इंपावर्मेंट दी अगली पीडी दी गाल करें सिख पैचान दी गाल करें सिख कौम दी गाल करें और अफ कोर्स इन सारे मुद्या दी जदो गल उठ दी ए ते सब तो अगे खड़े हुन दे डॉक्टर मनबीर सिंग जी कालिफोर्निया ता जो के साइट नाल जुडे हन ते जस बीर कौर जी यंग्स्टाउन ओहायों तो भी साइट नाल जुडे हन तो अनु दोनन नो एक बरी फिर प्रोग्रम दे विश स्वागत कर दे हैं डॉक्टर मनबीर जी फाउंडर अमेरिकन सिख काउंसल इस संस्था दे हेट वकवक गुर्दवारे युनाइटे स्टेट्स दे रल के कौम दे वड़े वड़े मुद्यान नो डिसकस कर दे हैं उना दे देख दे की बेस्ट हल है गे साइटी प्रोग्रम आद नो किस तना आसी इंटरनली रिजॉल्व कर सक दे हैं तो आड़ी नवी प्रेजडेंट अमेरिकन सिख कांसल दे नवे प्रेजडेंट जसबीर कौर जी पहली बारी एक औरत नो ए ओदा दिता है जस तना ब्रेक तो पहले तुसी अपने विचार साधना साझे कार रहे सी तो आड़ी जस तना तुसी गाल कर दे हो के सिख्खी नू के स्तना अगली पीडी दे वेच ना के सिर्फ इंस्टिल किता जाए बट रजया जाए उना नो सिख्खी दिना रजया जाए साधे जाए तो आड़ी गाल सुनके सो डेफिनेली काबिल हताँ अच अमेरिकन से कांसल नो दिता गया है डॉक्तर मनबीर जी एक बहुत वड़ा जो मिशन हैगा इस संस्थादा या पुलीस नो बुलाना पैया या मतलब एहो जी चीजा सुनके लगदा है कि गुर्दवारे जी जिते असी जान दे हैं रब दे नाल बानी दे नाल जुड़न लें ओथे एहो जे काम हो रहे है राइट बट चलो डिस्प्यूटस ता चल दे हैं I mean that is part of human nature राइट कांफलिक्ट हुन दी है बट कांफलिक्ट रेजलूशन भी होनी चाही दी है अमेरिकन सेख कांसल खास करक जो कांफलिक्ट हुन दी है उना दी रेजलूशन दे ले किस तरह दी प्रोपोजिशन रख दी है किस तरह दी हल ओफर कर दी है डॉक्टर मनबी जी हाँ जी हाँ जी आप जी ठीक फरमाया है साड़े नंबर अब गुडवारे जड़े है वो बहुत गुरूरी किरपा है कि कहने न करकर अंदर तरमसाल इतने गुडवारे बंदे जा रहे हैं साड़े करीब 60 तो उपर कार्पोरेशन जड़ियां बान चुकी हैं जड़े के इस्टेबिश हैगे स्टेट वलो और तिन सो तो लेके चार सो दे करीब गुडवारे अपने युनाइटेड स्टेट सुच हैगे और गुडवारे दी किंती बदी जा रही है ते ना लिए ऐसी एक प्राप्लम नोटिस कीता हैगा जड़ी आप जी आप जीन जीकर कर रहे है इस ही के जदो भी गुिडवारे वेचे मैनेजमेंट लीय गाला हुन दी मैंनेजमेंट नो चेंज करननना दी मैरेए कोडर वो मेंडा कि करना ह सिर्फॉस प्रोसेस हुन दी मिल्युडेगा उन्यक्शन स्टेबिश बिश्ती हो जड़ रहे अटेडिया दो टर पवी तन टर और अखन दी कोशिश कर देया, और कोल्ट मिच आम तोड़ते हैं, जड़े जजेस होंदे हैं, उनना वास से बड़ा डिफिकल्ट हो जाना है, क्योंकि उननों की पदा कि तो अड़ी की मरियादा है, यह तो अड़ी प्रोटोकाल ने, तो उननों भी तकलीफ बढ़ी होंदी ह और खर्चा बड़ा होंदा है, और संगत भी जड़ा विगन पैजन दा, जड़ी पीस आफ माइंड डिस्टर्ब हो जाना है, फिर हो सकता है कि नवा गुद्वारा बान के निकलेगा, थोड़ी तो देर बाद पता लगदा है, एक और गुद्वारा बान के और मुस्त आप अपने पैसे दा सर्माया दा लास है, फिर गुद्वारा हैं पर जो सिख जान देया, और इक दुझे दे वास्ते जो भी बोल देया, तो अपनी उसमाल इज्जत और शान कोई बद्दी नहीं है, तो आसी एक ख़ड़ा त्यार कीता सी, उदा नाहीं है का कॉन्फिक्ट रि विचार करके, जेड़े भी डिफरेंट डिफरेंट ओपीनियन हैं उन्हानों सुनके, विचार के, पांच प्यारया दी हैसियत नाल, पांच गुर्सिखा दी हैसियत नाल, उसनों रिजॉल करन दी कोशिश करांगे, उदा बदा सिंपल प्रोटोकॉल है, क्योंकि असी करके, जेड़ी बुक बनाई होई है, जेड़ी कि असी जदो भी पता लगड़ा है, जेड़ी कोई गाला है, जेड़ी अप्रोच कर दे हैं, उन्हानों के नियाभी साड़े को लाओ, अपना पैसा बचाओ, खर्चा बचाओ, और संगत्री यूनिटी है, उन्हानों कायम र मीडिया दे रही ना, इस गालों दसो, कि अपना इंटर्नल मेकनिजम बना के रखी है, ना कि अपनी कादील रही लेके बाहर सड़काते जाएए, या कोलता भी जाएए, उचीख नहीं लगड़ा है, एक बड़ी फिर, अगर कोई वी जो वेक रहा है, डॉक्टर मिनबीर ज सिखCouncil.org, एक बड़ी फिर तुसी नोट कर लो, www.americansickcouncil.org, जजबीर कोर जी, साड़ी प्रोग्रम तो पहले गाल हो रही सी, कि जो थे conflict resolution दी गालान दी है, शाहद एक female perspective इस चीज़ दे विच कोई positive impact लेके आ सक दी है, तौरी की अप्रोच होएगी इस मसले नों लेके? हाँ जी, बिल्कुल जी, जिस तरह डॉक्टर मनबी सिंग जी ने आप जी नों explain किता ही है, पहली गालते जड़े भी परबंदक ने मेरे वीर, जिनने मी सुन रहे ने, जिनने मी सुन रहे ने इस वकत, ओ बेशक अमेरिकाज ने, किते बाहर ने, और उनना नों गुरू ने इत्थे में नों लाया गया है, मेरे जीवन दे विच्चों, जे गुरू साहिब वल्लो बक्षियां, जिडियां मेरे लिए वैल्यूज ने, जिड़े मेरे गुण होने चाहिए पहला था, ओ होन, दूसरी मेरी होना चाहिए था, कि मैं सारे वीरानों प्रावानों नाल पहले पहला, ओ जरूर पुच्छन और सला करन, कि ओ जड़ा कोई बंदा हो थे, ज्यादा रोला पोंदा है, या गल्त गल्ला करता है, उन्नों उत्थों वर्जिया जाए, क्योंके वानी तो सानू हुकम है गया है, कि होए इकत्र मिलो मेरे पाई, गुर्मानी नहीं पढ़ करना चाहिदा है गया, कि गुरू ने तो अनू हुकम किता है, कि तुसी सारे कठे हो के, सारे जड़े सफा वशा के उते गुर्मत विचारा करके, गुरू तो पुच्छो कि इस चीज दरड़ा चगड़ादा है गया, जड़ी एक जड़ है, और कित्थे है, तो उसी उन्नो पुच्छा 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 कर दी है संगत ओ सेवामा दे लगना चाहिए जिवे के बच्चे अनु पड़ा ओं लेई गुरबानी दा विस्तार करन लेई पिंजाबी पड़ान दे लेई उते गत्के सिखान दे लेई यहां गरीब दी जड़ी है ओधी मदद होनी चाहिए दी कोई भी गरीब एथे भी गर करें कोई प्राबलम है उजरूर आके गुर्दवारा सब दस्तंते जड़ी दड़ी दस्वंद दी माया उदे चो उस दी मदद होनी चाहिए क्योंके माराज ने सानु पहला ही क्या है कि गुरू की गोलक गरीब दा मू है ते जा गुर्दवारे नू रन कर लेई उते दी चड़ी कला लेई उस सारा कुछ लगना चाहिए ना के आप सी लड़ाईयां नू वदा के हंकार नू वदा के ते फिर कोटां दे विच जाओ उजड़ी अमेरिकन जजने उननू दे विचारियां नू पते हैं नहीं लगता है उगे ने समझ ही नहीं है कि तुसी की कर द तुसी एक दुजड़ा लाड़ कियो रहे हो, like they don't understand, right? They don't know. आमते हो साथी मतलब गुर्दवारे दी मर्यादानो की समर सागदे है? But in any case, it's so, बहुत खुशी हो रही है एक लोकादे ने शेयर कर दे हुए, खास करके जो व्यूर साड़े सुन रहे हैं, वामें तुसी संगत वलो सुन रहे हो, गुर्दवारे मैनेजमेंट, गुर्दवारे प्रधान वलो सुन रहे हो, या तुसी सोच रहे हो कि साड़ी कम् विच अगर तौनु है दी लोड है, ना के थी कोट आया, थी पुलीस, या खलारा पान वाली गालना करो, अमेरिकन सिख काउंसल दी मदद लवो, अगर तौनु कोई थर्ड पाटी चाहिए, अब्जेक्टिव आउटसाइडर चाहिदा है, अगर तौनु कोई थर्ड पाट साथ नाल जुडेहन, founder of American Sikh Council, अते जस्बीर कौर जी, the new president, तौनु इक भरी फिर, शुब कामनावा, congratulations, सादे सारे हैं वलनो, तोडे विचार, लीडरशिप दे रोल दे विच सुन के, बहुत confidence मेसूस हो रहा है, उदा इस संसाने हमेशा, कौम दी परचान, कौम दे जो वर् इक होर बहुत वर्डी चीज दे नाल ग्रो हुन दे है, और इस चीज दे जादा फोकेस नहीं की सिदा हुन दा, खास करके असी एक वेस्टर्न कंट्री दे विच रहने हैं, अमेरिका दे विच रहने हैं, इस चीज नो लेके, you know, काफी लोग का ओपन-माइड़ विउस हुन दे हैं, बट डॉक्टर मनभी जी चीज ता तुसी में अनन्द कारज हुन दे है, एक सिंग तेक कौर दा मेल, राइट, इस अनन्द कारज दे मुद्दे नो लेके, डॉक्टर मनभी जी, तुसी कुछ विचार मेंना सांजे कह रहे सी, के रैत में रहादा, शाय दसी थोड़ा पिच्छे चड़के, वो शोशा दे ले जादा, अनु की दास दिये है, डॉक्टर मनभी जी, अपाँ शुब अनन कारज दी जड़ी शुब कड़ी हों दी है, उसनों लेके जड़ा आप जितने कहा है, जिसना आपाँ फैशन या एक स्टेंसिव एजिंडा बना के पारकां विच या खुटलां विच जड़ा कर दे है, ते उसनों लेके सानों लगदा है, कि सानों एक प्रोटोकॉल बनाने दी लोड महसूस होई है, ते असी जड़ी शुब अनन कारज दे चार लामा फेरे हों दे है, उननों मुख रगदे होयां, ते जड़ी अकालतक साब दी रहत मर्यादा, जड़ी उनी सो पैंटी तो इतना प असी उसमर्पित है, उसने जो भी लिखे हैं, उसने पैरा देन दी अकालतक साब दी मित्धी रहत मर्यादा है, उनने पिछे सारी चीजां सपेल आउट होई है, ते असी चान्द दी आए कि उसने पैरा देन दे नजर आईए, और शुब अननकारज जड़ा है, उनने असी चान्द दी मित्वादा दे नजरूरी है, ते नाली आपा उसनों एक सिंपल तरीके नाल कार सकते हैं, कई बड़े अच्छे तरीके नाल में देखे हैं कि अननकारज ये टाइम में कीतन कर दे होए, कुस तबाद लावां फिर एशु हो जान दी है, कई बच्चे बच् अपल रखिये और इंसाइट दी प्रेमिसस रखिये जिसा रहत मर्यादा कें दिये कि खोटलां विच या पारकां विच नहीं, बलकि गुदवारे दे अंदर ही, बड़ मारा की हुवरी विच ही लावां फेरे होने चाहरी हैं, और प्रप्रपरेशन वास्ते भी बच्चे पहला ही अगर दास्ता जावे, पि एक की होना है, किस तरह होना है, क्योंकि कई और इस विच देखन विच आ रहा है, मैं आप कही विच्छा महिसूस कीते हैं, कि ओ जी शाड़ी बच्ची करें जी मैं नाल नाल चलना है, मैं पिछ्छे नहीं चलना जी, तो कई तरह देखन सज्चा हाता है, सज्चे पासे तो अड़े गुरुगरान साथ होने चाहिए है, एकर बच्ची खबे पासे चाल रही है, पर उदे सज्चे पासे तो गुरुगरान साथ है ना जी, तो अग्ये चलने नाल या पिछ्छे चलने नाल फरक नहीं पहना है, जी बराबरी दी गा करन दी रोड नहीं हो दी है तो असी जड़ी बुकलेट बनाई है उदा ना ही आएगा मेरिश मैनुवल तो असी चांद नहीं है क्यों गुड़वार रहे हैं विच अशी उन्हें डिस्रिबूट करी है और जो भी अननकारज होगे उस्ताला बच्चे ते बच्चिया नो दे पर जोड़ना अगर जुड़ गए थी ते सरावास्ते कठे रह पानगे है ना जी तो मैंने कहला है कि पार राइट्स मेरे राइस तो अड़े राइस दे चक्रा में बहुत ज्यादा से परेकर लेने हैं और मेरे खालना चीड़े बच्चे साड़े हैं, थे हों साड़े भी त्न बच्चे आजी आए है, तो मैं देखे हैं है को मेरा आकाउंट, मैंना तेरा आकाउंट, मेरी इंकम, तेरी इंकम को सांज पैदा करने वाली गाल जडी ना, वो शुब अननिकारत तरह शुआ सांज पैदा कर देनी एकाप पैदा कर लेना और उससे चलना और अपनी जिनगी दी निर्वाव सा अमनल करनी यह सी चान्द है कि कि सारा नो प्री वेडिंग एड्यूकेशन मैनुल देता जावे उससे आसी काम कर रहे हैं जी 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 जजसबीर कोग जी तुसी तौर्डी मतलब जो डे जाब हैंगी तुसी बच्चे और पढ़ादेये ओ तुसी गुर्मत कैंप भी लगातार जो ना ते विक इनВैल्व हो ना दे विक सिखान्दे ओ रَकदे ओ ऊर्गनाईज कारदे हो तो अनुकी लगदे कि इस तरह दे मैरेज, मैन्यूल दे नाल जो साड़े बच्चे एक दूजे नाल वे आनदे है उना दे विच किस तरह दा एक वेरनेस या साड़ी जो रहत मर्यादा है यो दे बारे किस तरह हो जानकारी पैदा हो सकती है एहो जे एक इनिशिटिव दे नाल हाँ जी एते एक देखो गाइडलाइन है गी है क्योंके लोग की अपनिया फिर मन मर्जियां बहुत कर दे है क्योंके वीर जी भी जान दे आप जीनों भी पता होएगा क्योंके गुर्मत दे अंदर दो ही तरीके दी सुर्थ उन्दी है या ता गुर्मत है या मन मत है ते जेड़ा सिख है ओ अपने मन दी मत नहीं कर दा ओ गुरू दी मत लें गुरू है ही मत दे लिए क्योंके साड़े कोल मत नहीं हों दी सादे कुल शरीर है, सादे कुल पैसे ने, बार माबाब भी ने, पर जिंदगी नू सही और सादनू मतलब प्रॉब्लम्स ना आन, सादनू दुख का टान, सादनू परिशानिया दा समना ना करना पए इस कर कि असी गुरू तो पुछ के जिंदगी जिने या, ते अग्ये तुर दे या, you have a guru to make choices, because the choices are long lasting and life changing, मैं इंग्लिश चभी कह दे मां, तो अड़ी जड़ी है तुसी रोज रोज अपन चॉइस बनाने या, ओही सादी जिंदगी बंदी है, ओही सादा दा जड़ा है गया है, राजा है, देखो सादा रूप जड़ा है गया है, दस्तारा सिदा, ते सादी ताज ने, असी एक सर्भ वे अपनी मालिक दे, शेहन शादे, शेहजादे ते शेहजादिया मां, ते मैं अर्ज कर दे मां अपने वीरा पैनानू, सुनन वाले आनू, के गुरू गरन साब दे अंदर जो अंकत है, लामा दा पार्ट, ओएक्चली सादी जड़ी जीवात्मा है, ओदा अपने शेहन शाद, अपने मालिक काल पुरुख देनाल जड़ा संजोग है, एक मिक होना है, क्योंकि अपने अपनो गवा के ही प्रितम मिलता है, यह ते प्यार दी गल है, प्यार ओचीज है, जी ते तुसी मैं ता रही नहीं जान दा, गुरू पानी सारी कहन दी, तूं तूं करता, तूं हुआ, मुझ में रहा है, उन्ता सब कुछ मन लेगा, उन्हों समझ भी आजेगा, जीने अड़ना है, ओधे फिर अर्ग्यूइंग दा कोई, एंड नहीं है, क्योंकि अपनी मन दी मत जड़ी अंगे रखनी थे, मारज केंदे ने, तान पिर एना अख्ये बैन इकठे होए, उन्ना नूं हस्बें पती ते पतनी ना को जड़े कठे होगे बैगे एक मंजे दे उते, साहिव कहन दे तन, पिर एना अख्ये बैन इकठे होए, एक जोत, दोई मूर्ती तन, पिर कहीं ऐस होए, उन्ना नूं पती पतनी, हस्बेंड वाइफ, ते उन्ना नूं कहना चाहिदा है, जड़े बेशक दो शरीर होण, पर उन्ना ने अंदर इक कोई जोत काम करें, मतलब उन्ना ते विचार बड़े एक, दुझे नाल, हर्मोनियस होण, हर्मोनियस विचार बाना ले ही सानू गुरु दिलोड है, गुरु पर पक कर ले ही सानू गु दवारे दिलोड है, ओ दे तो सनू, माधियम दे रही अपनी जवान पीडी नूँ जड़ी जवान बच्चे ने या हो जड़े आज मतलब 20 साल तो उपर 40 साल तक ने जड़े इस बंदन विच बंदना चौंदे ने अनांद कारज में थे कैनी हर एक नू करना सहीदा क्योंकि गुरु जी नहीं परवान कर दे जिनना दा ग्रिस्त जीवन नहीं है वो कहने ओ समाज नू दे नहीं दे क्योंकि उनन दुख सुक दा पता नहीं लगदा जी दे अपने बच्चे नहीं है और दूजे दा दुख कि थो पता लगएगगा जीदा अपना परिवार नहीं है उन्हों दूसरे ने परिवार दी कोई प्राब्लम कोई मुश्कल समझ ही नहीं आनी इसलिए सनु गृस्ती होना जुरूरी है माराज में एक चीज किन्हें यूनीक हैगी सिखी देनाल जुड़ी हुई किन्हें हो जे रिलिजिन्स हैगे जो कहने कि नहीं जो उना दे लीडर्स होन और बिलकुल गृस्ती तो दूर हैं वेया शादियां तो दूर हैं पर जसना तुसी जस बीर को जी दस्या है फिर तुसी एक अधूरी तरह एक अधूरे परस्पेक्टिव तो लीड कर दे हो जिस तरह तुसी दोना ने इस अनन्द कारज बारे सादनाल जानकारी शेर किती मेरिज मैनूल एक वरी फिर अगर कोई भी तरनाल रापता काइम करना चांदा है www.american-sick-council.org अधना था मसले ते सवाल बहुत है तो डिलेबर मैं एक बहुत इंपोर्टन्ट मुद्धे ते गल करना चांदी है एक छोड़ी जी ब्रेक लिए थे रुक रहे हैं प्लीज तुस दोनों इस तरह सादनाल बने रहो तुसी भी जुरे रहो कुछ इंपोर्टन इंफरमेशन आन वाले समें नू लाके American Sikh Council दी अपकमिंग इवेंट सुन लाके तरनाल शेयर करांगे ब्रेक तो उस पार अग बरी फिर तरनाल हाजिर हुए हैं ते गाल होरी American Sikh Council दी की कुछ मुद्या ते ये संस्ता काम कारी है ते इना दी नवी लीडर्शिप मैं एक बड़ी फिर सौगत कर दी हैं डॉक्टर मनबीर कॉर जी फाउंडर अब अमेरिकन Sikh Council दी जस बीर कॉर जी excuse me Dr. मनबीर सेंग, I'm so sorry कॉर मूते चड़या हुए है, female empowerment दी काल होरी है जस बीर कॉर जी तुसी इना वदिया सान नो साड़नाल अपने विचार सांजे कार रहे हो पामे गुर्दवारे दे विच जस तना conflicts नो resolve किता जाए ताकि ओ चीज बार ना जाए साड़े अंदर दे मामले अंदर ही resolve होन दे विच American Sikh Council मदद कर सकदा है एक objective view offer कर सकदा है पामे जित शुबनंद कालज दी गालां दी है साड़ी रहत मर्यादा दी गालां दी है ओदे वे चिक इस तना एक पासे गुर्मत एक पासे मन मत जिस तना तुसी जस बीर कॉर जी दसे है ते अगर तुसी गुरू दा नाल आके अपनी नवी जिंदगी अपना नवा मेल शुरू करना है ते फिर गुरू दी मर्यादा दे नाल ही उस चीज नो करना चाहिए है बट मोस्ट इंपोर्टली मैं अखीर दे सेग्मेंट दे वेच एह होजा टॉपिक तो इनाल डिसकस करना चाहन दी है जिदे उत्ते लगातार गल हुंदी है जिदे उत्ते हरे कोई जो आपनो सिक्ख या पंजाबी मंदा है ओ इस चीज बारे चिंतक है ओ इस चीज बारे दर्द मिसूस कर रहे अज़ी डेट दे वेच बिकर जे जो समस्या है एदा कोई हल नहीं नजर आ रहे है जिननों लाकि अमेरिकन सिक काउंसल बहुत ही एक्टिव रही है डॉक्टर मनबीर जी मैं तो आज़ तो पुछना चाहाँगी लास्ट डेम भी जो तो अडेकोल आके प्रोग्राम किता सी तुसे साड़नाल कुछ इंपॉर्टन जानकारी शेयर किती की तुसी सानु आज जो दसना चाहोगे अमेरिकन सिक काउंसल किस तरह इस किसान मोर्चे नो हो रगेवदा आ रही है इस तुसी की इंफरमिशन सांदा सकते हो जी किसान मोटी जड़े है वो साड़े सारे वास्ते एक बड़ा इंपॉर्टन अहम सवाल सारे पंथ वास्ते ही हो चुका है क्योंकि पिछले हपते जड़ा करनाल बिच लाठी चार्ज होया सी वो बड़ा दुहदाई सी वो बड़ा दर्द उन्दासे की जड़े किसान पाही जड़े है वो इतना पीसफुली प्रोटेस्ट का रहे है नॉन वालेंस एक मिसाल पैदा कीती है एतने बड़े तादा आते हो कठे हो रहे है यह वोल्लिच एक बड़ा-दीका एक एक dedication कीट हो गया एगा के non-violence पीसफुल प्रोटेस्ट थी मिसाल कायम कीती है ते उना थे hundreds वालेंस करना तो मैंनो लगड़ा है के अर किसान जड़ अज़े जड़ा के अन्हा दाता है पूरी बी सिस्टार रूल थोपने गलता है, वो रहाएं को पुछ के गाल करके फिर बी रूल रूल चैन्ज करना चाहएदा थी आगर वो इस विरोता कर रहे हैं ते उनुना नल बैटके गाल करके ते रिजाल करना चाहएदा से पर वो सरकारी एजेंडा जड़ा भी है जो भी उनारी एक अपनी कार्पोरेट्ट करानिया नाल एक सांज बनी होई है उस सांज नो पूरी करन वास्ते जो भी उप कर रहे हैं वो आम मजदूर्ट किसान वास्ते बहुत ही दुखदाई है क्योंकि हर किसान दा एक जमीन नाल बड़ा गुड़ा रिस्ता होना है वो अपनी जमीन दा दे नहीं सकता उसको जमीन खो लेनी बड़ा ही माड़ा काम है तो उसनों लेके आसी बहुत सारे काम करन दी कोशिश कीती है असी स्पीकर ब्यूरो शू कीता है असी जिने विच के साड़े किसान मोर्चे दे फार्मिंग इंसिटूशन दे जड़े माहिर ने उना दे जूम मीटिंग कर दे रहे हैं उना दे एक्सपर्ट बोग पुछ दे रहे हैं जबी तो अड़ा की शेया लागा असी बिलबोर्ड बनाके ते अवेर कर दे रहे हैं साड़े लोकल जड़े कौंसल मैंने मेर ने उना ने भी साड़े किसाना दे फेवर विच अपने क्लिफ बना बना किसानों दीती हैं असी बेकर शुड़ विच किसान मोर्चे वलो सारे वालो रोज शनी वार ते एट वार नो दो तिन कंटे दा एक पंचायद बिठान दे हैं ते उस पंचायद पे सारे बैट के विचार कर दे हैं, गाल कर दे हैं, सारे ने ग्रीन रांग दी हैं, जड़े किसाना दे सपोर्ट दी, अफेवर दी, दस्तारा होनी आने, वो सजाईयां होनी हैं, उत्ते को भी पंचाब तो किसान पाई आंदा है ते उसी बैठ किसान पांते हैं, असी स्टीकर बनाए, अमेरिकन सिक कॉंसिल ने कार चलाने वाले स्टीकर डिड़े हैं, जगा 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 वन डे ड लब्द कराया है, उन्हादी वाले पासे भी त्यान देता है कि उन्हादी जड़ी अपनी फैमिली लाइफ है, उससे इतना फानेशल बर्डन ना पावे, तो इस इस तरह कही काम कीते हैं, किसान बीरा देनाल सी, जितनी भी इस आंज पासक्दे पांदी कोशिश कीती है, ज अमेरिकन से काउंसल देवलनों एफर्ट्स थे इनिशिटिव हो रहे हैं, मोर्चे नों होर तंदृस्त करने हैं, हाँ जी, यसी शुरू तो ही है, श्मिताजी, जदो तो शुरू है ऐसी मोर्चा, उदो तो उथे पुचाईयां से गिया, रस्दा जिन्नियाम यसी पुचा फिर हो जदो आसी दुबारा सोचा थे वीजियो नहीं सारे लग्यों है, सारी काउंसल जदा डॉक्ट मंदी ने लीड किता, जड़े सी बिल बोर्ड्स हो थे कालिफोर्निया चलाए, ते काउंसल मैंज नो मेलके उना ने दिता है, सारे अप अपनी जड़ी उना ने छुट मैं नो पता है कि जड़ों बंदे कार नहीं होंदे और मैं वैसे भी अमरसर इलाका मेरा ते साध्या मेरे माबाब दा जड़ा किता है गाया, जौब दे नालना लोग खेती बाड़ी सी, साध्यी जमीन हो थे, सारे कम चल दे सी, बचपंच बहुत वड़े होंदे आसी देख आज तक कर बीबियां विचे मिला के ते ओ जड़ी जालम सिरकार है, ते गल नहीं सुन दी पई, ते फिर पिछे बीबियां वचारी आनो बहुत दिक्कत होंदी है, बच्चे आँ उनना दा जीवन जड़ा सारा जड़ा अस्वयस्त हो जानदा है, रुक जानदा है, ते फि पकड़ किती के चलो किसे नो सी ओन ग्राउंड लब के तरन तरन दिस्टिक अमरसाइड दिस्टिक दे विच पिंडा दे विच पहुंच किती के जित्थे ज़्यादा प्रॉब्लम होंदी है, वो थे फिर लब के जिनना दे पाणी नहीं हैगा करांच, चलो पाणी दी चलो चेड़े बच्चे हैंगे 11th, 12th दे विच उना नो प्रिंसिपल हो थे आन दे रहे, मतलब वो थे ता नो पता ही आओ थे कौन किसे दी परवा करता है, तो उस तो असी प्रभावत बहुत जयादा, आसी दे वीरा ने सबने हां किती, क्योंकि साठी काउंसल दे विच अ आसी सारे ही वोलेंटियर्स हां, आसी सारे ही प्रोफेशनल्स हां, आसी सारे ही कौमी प्यार वाले हां, आसी सारे ही गुर्सिखी नाल परणाय हुए हैं, तो उसी कोई भी कम कर दे हैं तो एक दुझे दी गल समझांच, कोई सानो टाइम नी लगदा, एक मिंट दे विच सा पाफ हो जान दी है ते सारे नाल जुड जा देने भी लिए कोशिश कर दे हैं के उटे पिंडा चिसमिंट पर आने खासकर जांकर परिवार रहें और पिक्छे उन्हा दी सार ले जाए जो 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 किसी दिलोड है जिनना कसी कर सकते क्योंगे बहुत वड़ जाता नाल सब्सक्राइब कर दो क्यों अपना काम चला सकंड कई घरीब ने बहुत ज्यादा जितना बज़ुर्ग वी ने ओनानुमी एही सब्सक्राइब मदद इस तरीके किती जा रही है कि थोड़ी जी ओन गोइंग रहे प्रोलांग करें जी एहु जी मदद मतलब जे दी लोड हैगी लोकानु एनिके जो सड़ा जी कर दे बर जो ठे उनना नू लोड़ा हैगी जो पूरा कर रहे हो जरूरता नू वेकर रहे हो एगाल एक सोशल मीडिया तक ना रह जाए बट जो साड़े उथे बीबियां बज़र्ग बैठे हैं साड़े नौ जवान बैठे हैं उनना नू हले भी साड़ी साड़ी सपोर्ट चाहिए इस चीज नो तुसी अच दोराया है साड़े थे ले थे थे ले तेंक यू फर दाट एक प्रो अच्टिव तरीके देनाल अड्रेस का रहे हैं और यू आप अधर देनाल अधर्स का रहे हैं और यू आप दोराया है जानकारी दाव जाना एक तैसी मूल नानेशाई के लेंडर जड़ाना ओर साल पब्लिष कर देना है तानू 15-20 साल हो गया है तैसी अपनी दे जड़े उननों जोड़े आएगा तै जिस नाल के वो स्कॉर्स पार्टिसिप्रेट करन तै खोर सारे उननों पता लगे किसी कोन हैगे सारी ग्लोबल मीटिंग जड़ी है वो असी लास एंजलिस बिच ब्रूना पार गुड़ारे विच आठ नो ते दस हक्टूबर विच कर कर रहे हैं कि जड़ी दोजियांवी स्क कौर्णाज हourगनाजेशन है किए अभनाते वे रिप्रोजिंट्र माम और अपनों केको कीड़आ काम कर रहे हैं कितना कर रहे हैं बसी सारे मिल्के कॉत्थी होके पंथिक काम जड़ी हो इसांच पासकी है तो इस मीटिंग विचे शमूलियत करन वास्ते सी चान ने आए भी सारे हिसा लैंड कि अपन जो तो मिलके बैश के कोई विचार करांगे तो एक युनाइटेड एफर्स नाली के चंगी सोच सामने आएगी तो पंथिक जड़ी सोच है वो सारे आंदे कामा आएगी तो इस साड़े को पुछे आए उना आते विचार करांगे तो छोटे-छोटे ग्रुप बनाके तो सारा नो बोलन दा अपने विचार देन दा पूरा-पूरा मोका मिलना है तो संडे नो सी समाप्टी भी करांगे गुर्दवारे भी संगत नो दसांगे कि आसी की कुछ कीता है और क साड़ी करन दी साड़ी सोच है तो संगत दार्शिवाद लाके इसी समाप्टी करांगे 10 अक्टूबर एट वार नो उस तो बाद सी चांद है कि साड़ी साड़ी लीडर्शिप पंचायत लग दी है बेकर शोड़ी चोड़े विच भी हाज़ी परन यह साड़ा एक गोल है उमीद कर दे हैं कि यह सारा सी करता की है विच उना दी नवी प्रेजडेंट जसबीर कौर जी नो चुनिया गया है तो दोना नाल गाल करके बहुत वदिया लगया थे कौम दे जो एवड़ेवडे मसले हैं उना नो किस तरह अमेरिकन सिक काउंसल टैकल कर रही है इमें जरूर एक बरी फेर इते सारे नो औरज करांगी कि तुसी जुड़ो इस संसादे नाल खास करके सड़े गुर्दवारें नी जथे बंदिया हैं तुसी रापता काईम कर सकदे हैं www.americansickcouncil.org Dr. Manbeer हमेशा तुरले हाजर हुंदे है परसनल तुर्त में काईचान दे हमेशा He is always available किसी भी काउम दे मसले ले So good to have तुसी दोनानू So good to have you इस प्रोग्रम देवेच तुरूर तुन वापस लापके आवंगे होर अप्टेश ले तुर दी इस Global Conference दी भी पूरी जानकारी Viewers नाल शेर करांगे Have a good rest of your evening Sat Sri Akaal वाई दूजी का खाल सा वाई दूजी की खते जी एदे नाली प्रोग्रम दी समापती कर दे हैं सड़े ले कोई questions, comments, concern या सड़े guests ले दूसी जुरू सानू लिख सकते हो info justbroadcasting.com आशमिता at justbroadcasting.com हुन्वनो देव इजाज़त Sat Sri Akaal